अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही ज़बरदस्त बकरीद स्पेशल mutton boti kabab की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ½ kg mutton लिया है, जिसे मैंने बहुत ही छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। जो पीसेस हैं वो छोटे छोटे हैं और पतले पतले हैं, ज़्यादा हम मोटे पीसेस यूज़ नहीं करेंगे, नहीं तो ये गलेगी नहीं। तो इसे मैंने अच्छे से वॉश करके छन्नी में छान लिया। इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच पपीते का पेस्ट ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक छोटा चम्मच अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे इसमें हम। अब इसमें हम पाउडर मसाले ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच हम इसमें ज़ीरा गुलकी का पाउडर लेंगे और एक छोटा चम्मच हम इसमें गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच रेगुलर लाल मिर्च। नमक और मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये मसाले इसमें चले गए हैं। अब इसमें हम 1/4 कप के करीब इसमें हम रिफाइन ऑयल ऐड कर देंगे। और यहाँ पे मैंने 2 बड़ा चम्मच के करीब दही लिया है, जिसे इस तरीके से मैंने छन्नी में रख दिया था ताकि इसका एक्स्ट्रा जो भी पानी वगैरह हो वो निकल जाए। बिल्कुल भी हमें पानी नहीं चाहिए दही का। अगर आपके दही में पानी हो तो इसी तरीके से रख दें ताकि पानी निकल जाए और बिना पानी वाला ही हमें यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने हाफ नींबू लिया है, लगभग ये एक बड़ा चम्मच के करीब इसमें से रस निकलेगा। तो इसे भी अच्छे से निचोड़ के इसमें ऐड कर देंगे और इन सभी मसाले को हमें खूब अच्छे तरीके से मिक्स करना है। पहले हम ऊपर के मसाले मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम अपनी बोटियों में मिक्स करेंगे। आप अपनी कोशिश कीजिएगा कि बोटी जो है पतले पतले साइज़ के ही लें, ज़्यादा मोटे मोटे नहीं और ज़्यादा बड़े बड़े ना लें, ना तो फिर ये गलने में मुश्किल होगी। तो इस तरीके से मैंने खूब अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि हमारे जो मसाले हैं बोटियों में अच्छे से लग जाएँ। तो बहुत अच्छा सा ये हमारा मिक्स हो गया है। तो इसे हम ढक के ओवरनाइट के लिए हम फ्रिज में रख दें। अगर आपको आज बनाना है तो आप रात में इस तरीके से मसाले लगा के इसे अच्छे से ढक के रख दीजिएगा। आप इसे नेक्स्ट डे निकाल के बना सकते हैं। इसे मैंने निकाल लिया है फ्रिज में से और एक बनाने से 1 घंटा पहले मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया था ताकि ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। तो देखिए इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसाले हमारे बोटियों में कितने अच्छे से लग चुके हैं। बिल्कुल भी जो बोटी है वो नज़र नहीं आ रही, दिख नहीं रही, क्योंकि मसाले इतने अच्छे से इसमें लग चुके हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने इस तरीके से वुडन स्क्वायर्स लिए हैं, ये इजीली मार्केट में अवेलेबल होते हैं। इसे मैंने एक गिलास पानी में इस तरीके से डुबो के रख दिया है। जब लकड़ी गीली हो जाती है तो जलेगी नहीं। इस तरीके से एक एक निकाल के हम और बोटी में अच्छे से लगा लेंगे। एक एक बोटी को अच्छे से इसमें पिरो लेंगे।
एक एक बोटी उठाएंगे और इस तरीके से लगाते जाएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बहुत मेहनत लगती है फ्रेंड्स वीडियो बनाने में, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। इस तरीके से एक एक पीस उठाते जाएंगे और वुडन स्क्वायर्स में लगाते जाएंगे और लगभग 10 पीस के करीब इसमें लगाएंगे तो हमारा एक कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से मैंने लगा लिया और कितने इजीली ये लग जा रहे हैं, हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसे बनाने में। तो एक हमारा कंप्लीट हो गया है और जो मसाले हैं इस तरीके से अच्छे से लगा लेंगे। और देखने में कितनी अच्छी, कितनी लाजवाब लग रही है, खाने में भी इतनी मज़े की लगती है कि मैं क्या ही बताऊं। जब आप बनाएंगे तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बकरीद में हमारे पास गोश्त भी होता है, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और जब कभी आप ट्राई कीजिएगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी बनी आपकी ये रेसिपी। तो देखिए इसी तरीके से मैंने दूसरा भी तैयार कर लिया है। अब इसी तरीके से हम सभी को तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से 5 पीस तैयार कर लिए हैं और इसी तरीके से मैं जब कढ़ाई में डालती जाऊँगी और इस तरीके से सिक में लगाती जाऊँगी। तो यहाँ पे कढ़ाई लिया है मैंने, तेल गरम करने के लिए रख दिया था और इसमें 4-5 चम्मच के करीब मैंने तेल ऐड कर दिया है और इस तरीके से तेल को पूरे में फैला लेंगे हम और उसके बाद एक एक सीख उठा के इसमें हम रखते जाएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़े की बन के तैयार होती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स और मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसी बनी आपकी ये रेसिपी और आपको ये रेसिपी कैसी लगी, ज़रूर से कमेंट करके मुझे बताइएगा। तो इस तरीके से रख दिया है लो टू मीडियम फ्लेम पे। हम 1-2 मिनट इस तरीके से रखेंगे। तो देखिए 1-2 मिनट के करीब हमारा हो गया है। तो मैं आपको इसके साइड को टर्न करके दिखाती हूँ। तो कुछ इस तरीके का हो गया है। अब इसकी साइड को मैंने पलट लिया है ताकि दोनों तरफ से अच्छे से पके। अब इसे हम कवर करके कम लग 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे हम पकाएंगे। और 10 मिनट देखिए हमारा कंप्लीट हो गया है। तो कुछ इस तरीके का हो गया है, इसमें पानी है, कुछ इस तरीके का हो गया। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी जो दिख रहा है तो इसी में हमारे जो मटन के पीसेस है वो गलेंगे, पकेंगे। और साइड को हम चेंज कर लेंगे क्योंकि दोनों तरफ से अच्छे से पकनी चाहिए। इस तरीके से साइड को हम चेंज कर लेंगे। और दही है, दही की वजह से इसने पानी छोड़ा और कवर करते हैं तो मॉइस्चर इसमें अच्छा खासा मॉइस्चर हो जाता है। तो देखिए मैंने 10 मिनट और पका लिया था और उसके बाद जो बचा हुआ पानी है इसे हम ड्राई कर लेंगे। 10 मिनट कवर करके लगभग इसे हमें 20 मिनट कवर करके इसे पकाना है। तो यह हमारा पानी बिल्कुल ड्राई हो गया है। अब ये जो है टमाटर भूनने वाला जो होता है सभी के घरों में ये होता है, तो इस तरीके से गैस पे रख लेंगे और हम अपने कबाब को इस पे रखेंगे और थोड़ा सा हाई फ्लेम करके इस तरीके से कर लेंगे ताकि इसमें एक अच्छी सी देखने में लुक भी अच्छा लगे और थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर भी इसमें आ जाए।
और ज़्यादा देर नहीं करना है, लगभग कुछ सेकंड ही हमें इसे करेंगे इस तरीके से, तो बहुत अच्छा सा इसमें कलर आ जाता है। देखिए हो गया। अब हम इसे गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा देर इसे नहीं करना। लीजिए हमारा झटपट सा बहुत ही ज़बरदस्त हमारा mutton boti kabab बन के तैयार हुआ है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़रूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ज़बरदस्त सी हमारी mutton boti kabab बन के तैयार हुई है। तो आप भी फटाफट से इस रेसिपी को बनाइए और अपने घर वाले को खिलाइए। आपको इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए हमारी कितने अच्छे से गल गई है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।